Hello friends, welcome back to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे one word substitution जो कि बेस्ड होंगे killings and deaths of persons पर। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट one word substitution दिया गया है मर्डर ऑफ वंस चिल्ड्रन, यानी अपने ही बच्चों की हत्या। अपने ही बच्चों की हत्या कहलाती है फिलिसाइड, यानी पुत्र या पुत्री की हत्या। नेक्स्ट, मर्डर ऑफ फीटस, यानी भ्रूण की हत्या, तो उसे बोलते हैं फेटिसाइड। फेटिसाइड यानी कि भ्रूण हत्या। नेक्स्ट, मर्डर ऑफ रेस, यानी किसी जनजाति की हत्या, तो वो कहलाती है जेनिसाइड, यानी कि नरसंहार। Next, murder of a man या वीमेन, तो किसी भी मनुष्य की हत्या, यानी किसी औरत या आदमी की, या कह सकते हैं किसी भी मनुष्य की हत्या, तो वो कहलाती है होमिसाइड, यानी कि मानव हत्या। Next, murder of an infant, यानी किसी शिशु की हत्या, तो जो शिशु की हत्या है वो कहलाती है इन्फेंटिसाइड, यानी कि शिशु हत्या। Next, murder of one's parents, यानी कि अपने ही माता या पिता की हत्या, यानी अपने माता पिता की हत्या वो कहलाती है पेरिसाइड, यानी माता पिता की हत्या। Next, murder of one's father, यानी अपने ही पिता की हत्या, अपने ही पिता की हत्या कहलाती है पैट्रिसाइड, यानी कि पिता की हत्या। Next, murder of one's mother, अपनी ही माँ की हत्या, तो अपनी ही माँ की हत्या कहलाती है मैट्रिसाइड, यानी कि माता की हत्या। Next, murder of one's brother, यानी अपने ही भाई की हत्या, तो अपने ही भाई की हत्या कहलाती है फ्रेट्रिसाइड, यानी कि भाई की हत्या। Next, murder of one sister, यानी अपनी ही बहन की हत्या, तो इसे बोलते हैं सोरोरिसाइड, यानी कि बहन की हत्या। नेक्स्ट, मर्डर ऑफ किंग और क्वीन, यानी राजा या रानी की हत्या, तो इसे बोलते हैं रेजिसाइड, यानी राज हत्या। Next, murder of one's wife, यानी कि अपनी ही पत्नी की हत्या, तो उसे बोलते हैं युक्सोरिसाइड, यानी कि पत्नी की हत्या। मर्डर ऑफ वन सेल्फ, यानी खुद की हत्या, तो उसे बोलते हैं सुसाइड, यानी कि आत्महत्या। A graveyard where the dead are buried, यानी एक ऐसा स्थान जहां पर मुर्दे दफनाए जाते हैं, उसे बोलते हैं सेमेट्री, यानी कि कब्रिस्तान। Next, a cremation ground where the last funeral rites are performed, यानी एक ऐसा स्थान जहां पर अंतिम दाह संस्कार की रस्में की जाती हैं, उसे बोलते हैं क्रीमेटोरियम। क्रीमेटोरियम का मीन्स होता है शवदाह गृह। Thanks for watching, like, share and subscribe.